आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GM study में। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं jac board के स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं सिलेबस को, term 1 का जो भी सिलेबस है, यानी अभी तक से सिलेबस जारी नहीं हुआ है ऑफिशियली 2022-23 सत्र का। तो हम लोग अभी बैठे नहीं रहेंगे, हम लोग अभी पढ़ाई करना है। तो कौन से चैप्टर को पढ़ना है ये बहुत ज़रूरी है जानना। तो हम लोग क्या करेंगे, पिछले सत्र वाला यानी 2022 वाला जो सिलेबस है उसी को कवर करेंगे, क्योंकि जो इस बार जो सिलेबस जारी होने वाला है उस सिलेबस में और इस सिलेबस में कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। एक आध दो चैप्टर ऐड हो जाएगा नए सिलेबस में। तो चलिए हम लोग सीधा सिलेबस की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं इधर वाला जो पोर्शन है ये आपको term 1 में पढ़ाई करनी है, ठीक है। और जो इधर वाला पोर्शन है ये आपका टर्म 2 के लिए है, तो आपको इधर वाला पोर्शन ध्यान नहीं देना है, सिर्फ इधर वाले को ही ध्यान देना है, ठीक है। तो इधर वाले का क्या कर लेना है, आपको स्क्रीनशॉट लेना है। के बाद फिर आप लोग अच्छे से तैयारी कर सकते हो घर में जाके बैठ के। अब यहाँ पर देखिए ये किस सब्जेक्ट का है, हिंदी कोर का है। आप लोग इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हो वीडियो को पॉज करके, वीडियो को रोक करके। नेक्स्ट हम लोग अगले सब्जेक्ट की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर देख सकते हो हिंदी इलेक्टिव है, ठीक है। हिंदी इलेक्टिव के लिए यहाँ पर जो ये चैप्टर है आपको नज़र आ रहा है, ये सारे चैप्टर आपको पढ़ने हैं, ठीक है। जैसे पहला है प्रेमचंद ईदगाह, ये सारे चैप्टर आपको कवर कर लेने हैं term 1 के लिए। तो आपका 100% एग्जाम में term 1 में किसी तरह का कोई भी परेशानी नहीं होगा। आप इसका क्या कर लेना, स्क्रीनशॉट लेते जाना है, ठीक है। तो अब यहाँ देखिए ये हिंदी इलेक्टिव का था, तो ये हिंदी इलेक्टिव का ही है टोटल, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो यहाँ पर, ठीक है। ये आपका 13 नंबर तक है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो वीडियो को पॉज करके। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर देखिए हिंदी बी जिनका है, ठीक है। हिंदी बी के लिए आप क्या कीजिए, इधर वाले का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। ये इधर वाला नहीं पढ़ना है, सिर्फ इधर वाला पढ़ना है। अब हम लोग क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट आता है इंग्लिश कोर, यानी अंग्रेजी कोर्स जो भी है जिनका सब्जेक्ट होगा वो देख लीजिए यहाँ पर। तो ये वाले जो पोर्शन है ये वाला, ये आप लोग क्या कीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। इसको आपको पढ़ना है term 1 के लिए। अब इसकी पढ़ाई कीजिए। हम लोग क्या करेंगे, एक आध दो दिन में प्रैक्टिस सेशन जारी कर देंगे वीवीआई क्वेश्चन का। आप लोग जैसे ही पढ़ाई कर लोगे तो उसके बाद प्रैक्टिस भी बहुत ज़रूरी है, तो उसका प्रैक्टिस हम लोग इसी चैनल के माध्यम से कराएंगे। तो जो भी नए व्यूअर इस वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका अंग्रेजी इलेक्टिव। अंग्रेजी इलेक्टिव के लिए ये वाला जो पोर्शन है ये आपका term 1 में पढ़ना है, आप इसको पढ़ लीजिए। यहाँ पर ग्रामर वगैरह ये सारे दिए होंगे, तो ध्यान से देख लीजिएगा। हम आपको बताएंगे पूरा एक एक करके, तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसीलिए आप लोग क्या कीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और खुद से इसको पढ़िए कि कौन कौन चैप्टर पढ़ना है। नेक्स्ट हम लोग आगे जाते हैं। यहाँ पर देखिए संस्कृत जिनका होगा वो ध्यान से देखिए कौन कौन से चैप्टर है संस्कृत के लिए। तो यहाँ पर टोटल 10 चैप्टर है, आप इनको तैयारी कर लीजिए term 1 के लिए, ये इधर वाला पोर्शन, ठीक है। अब इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं गणित में, ठीक है। अब देखिए गणित में क्या-क्या पढ़ना है, जो भी class 11th के स्टूडेंट है, ठीक है, गणित यानी जो भी साइंस के स्टूडेंट हो गए या फिर बायोलॉजी के स्टूडेंट हो गए, उनका तो गणित जरूर होगा। तो वो गणित में क्या पढ़ेंगे ध्यान से देखिए। ये जो यहाँ पर जो चैप्टर नज़र आ रहा है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको फिर पढ़ाई कीजिए। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर देखिए फिजिक्स का, फिजिक्स में क्या पढ़ना है ये यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है।
इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे तो केमिस्ट्री में क्या पढ़ना है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो केमिस्ट्री में ये सारे चीज़ आपको पढ़ने हैं। तो आप इसका क्या कर लेना है, स्क्रीनशॉट ले लेना है। इसके बाद हम लोग आते हैं बायोलॉजी में क्या पढ़ना है, तो देखिए यहाँ पर बायोलॉजी में इधर ध्यान से देखिए ये वाला पोर्शन आपको पढ़ना है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे तो इतिहास यानी आर्ट्स वाले सब्जेक्ट, आर्ट्स वाले सब्जेक्ट के लिए इतिहास में देखिए टोटल चार चैप्टर है, आप इन चैप्टर को पढ़िएगा। ध्यान रखिएगा इधर वाले नहीं ध्यान देने, ये चैप्टर में आपको टाइम नहीं बर्बाद करना है, सिर्फ आपको ये वाले चैप्टर पर फोकस करना है नवंबर के एग्जाम के लिए। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं भूगोल के लिए, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, ये देखिए यहाँ पर प्रायोगिक कार्य यानी यहाँ पर प्रैक्टिकल क्या होगा टर्म वन में, ये भी यहाँ पर दिया गया है, आप इसको भी ध्यान से देख सकते हो। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र के लिए क्या पढ़ना है, तो आप इसका क्या कीजिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। टोटल चार चैप्टर है, चार चैप्टर आपको अर्थशास्त्र में पढ़ना है। आगे आते हैं अकाउंटेंसी। अकाउंटेंसी में भी टोटल पाँच चैप्टर है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए अच्छे से और इसको लिख सकते हैं आप लोग कॉपी में ताकि आपको पढ़ने में आसानी होगा। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं बिजनेस स्टडी। अब ये बिजनेस स्टडी में हमको क्या पढ़ना है वो ध्यान से देखिए, यहाँ पर नज़र आ रहा होगा। तो टोटल आठ चैप्टर पढ़ने हैं, ठीक है। और इधर वाला पोर्शन ही आपको स्क्रीनशॉट लेना है, इधर वाला नहीं लेना है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद देखिए यहाँ पर ये सब्जेक्ट है सी ए ई, ठीक है, कमर्शियल अर्थमेटिक। इसमें से टोटल पाँच चैप्टर आपको पढ़ने हैं, तो इधर वाले का क्या कर लेना है, आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए एक चैप्टर है ई टी पी। अब इसमें से क्या पढ़ना है वो ध्यान से देखिए, यहाँ पर टोटल आठ चैप्टर पढ़ना है। इधर वाला पोर्शन का आप लोग क्या कीजिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो ये जो सारे चैप्टर थे क्लास इलेवंथ के, जो भी आर्ट्स कॉमर्स और साइंस के स्टूडेंट हो गए, उन सभी का टर्म वन का जितना भी चैप्टर वाइज पढ़ना था उसके लिए हम सारे चैप्टर को कवर कर चुके हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको इस वीडियो से जरूर कुछ ना कुछ लाभ मिला होगा। तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।